क्या आप जानते हैं कि सूरज मुखी ऐसा फूल है जिसकी लगभग 50 प्रजातियां पाई जाती हैं? सूरज मुखी के बारे में ऐसे ना जाने कितने तत्य हैं, जिनके बारे में आमतौर पर लोग नहीं जानते. दिल्चस्प बात यह है कि जितना खूबसूरत यह पीला फूल है, उतना ही लाबदायक सूरज मुखी का तेल भी है. इसके तेल को दुनिया भर में एक सेहत मंद तेल की तरह इस्तेमाल किया जाता है. आईए, सबसे पहले आपको यह बता दें कि यह तेल आपके लिए अच्छा क्यों है. हलके भूरे रंग का यह प्लांट, बेस्ट वेजिटेबल ओनायल, आपकी सेहत के लिए फायदेमंद हो सकता है. सूरज मुखी के तेल में अनसैचुरेटेड फैटी एसिड भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं, जिसमें औलिक और लिनोलिक फैटी एसिड आमतार पर 90% अनसैचुरेटेड फैटी एसिड की मात्रा ज्यादा होती है. Unsaturated fatty acid शरीर में cholesterol की मात्रा और हृदय रोग का खत्रा कम करने में मदद करता है इसके अलावा इसमें vitamin E भी अच्छी मात्रा में पाई जाती है यह शरीर में anti-on accident की तरह काम करता है और polyunsaturated fatty acid को onyxikaran से बचाता है सूरज मुखी के तेल के फायदे के वजह से इसे premium तेल माना जाता है सूरज मुखी के तेल के फायदे सूरज मुखी के तेल खाने के फायदे यह है कि यह आपको हृदय रोग से बचा सकता है दरसल सूरज मुखी के तेल की खासियत यह है कि इसमें saturated fat की मात्रा अन्य तेल की तुलना में कम पाई जाती है साथ ही इसमें allic acid होता है जो की हृदय स्वास्थि के लिए उपयोगी हो सकता है वहीं एक शोध की अनुसार सूरज मुखी के तेल में पाया जाने वाला allic acid एक प्रकार का unsaturated fatty acid हृदय रोग का खत्रा कम कर सकता है माना जाता है कि दिन में 1.5 छमच 20 ग्राम allic acid के सेवन से रिदय रोग का जोखिम कम हो सकता है इसके अलावा रिदय रोग का जोखिम कम करने के लिए इसमें मौजूद vitamin I, anti-o accident की तरह काम करता है सूरज मुखी के तेल में phytosterols, phytoesterol और terpenoid, terpenoids नाम का तत्व पाया जाता है जो पेट के cancer, colon cancer के खत्रे को कम कर सकता है इस प्रकार सूरज मुखी के तेल खाने के फाइदे cancer से बचने में हो सकते है हालांकि शरीर के अन्य cancer के लिए यह किस प्रकार काम करता है इस पर अभी और शोध की आवश्यकता है अगर आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता कम है तो खाने में सूरज मुखी के तेल का उपयोग करने से आपको फाइदा हो सकता है सूरज मुखी के तेल के स्वास्थिलाब की बात करें तो कुछ रिपोर्ट्स के अनुसार सूरज मुखी के तेल में रेचक, लैक्सिटिव, गुण हो सकते हैं और इससे पाचन में आसानी हो सकती है साथ ही दूसरे तेल के मुकाबले यह बहुत हलका होता है जिस वजह से आसानी से पच सकता है हालां कि इसका अभी कोई वैज्ञानिक प्रमान उपलब्ध नहीं है मोतियाबिंद एक गंभीर नेत्र रोग है जिसमें दृष्टी धुंधली हो जाती है ऐसे में इससे बचाव के लिए विटामिन E को उपयोगी पाया गया है शोध में यह बात सामने आई है कि विटामिन E बरहाती उम्र की वजह से हो रहे मोतियाबिंद के खत्रे को कम कर सकता है वहीं सूरज मुखी के टेल में विटामिन E मौजूद होता है जिस आधार पर माना जा सकता है कि इसका सेवन मोतियाबिंद के जोखिम को कम कर सकता है हालांकि सीधे तोर पर इस विशय में शोध का अभाव है वहीं डॉक्टरों का मानना है कि मोतियाबिंद बढ़ती उम्र में होने वाली आँखों की एक आम समस्या है जिसका उपचार छोटी सरजरी मातर ही है तेल का सेवन इसके खत्रे को कम नहीं कर सकता है ऐसे में सेहत मंद रहने के लिए सूरज मुखी का तेल उपयोगी हो सकता है लेकिन हो सकता है मोतियाबिंद के लिए यह ज्यादा प्रभावकारी न हो शोध के अनुसार इसमें मौजूद पॉली अनसैचुरेटेड फैटी एसिड उम्र के साथ कमजोर हो रही हड्डियों को मजबूत बनाए रखने में मदद कर सकता है अगर आप सूरज मुखी के तेल का उपयोग अपने आहार में करते हैं तो ये हड्डियों के स्वास्थ के लिए लाभकारी हो सकता है तेलिये तवचा मुखासों का एक कारण है लेकिन क्या आपने कभी सुना है कि मुखासों पर तेल लगाने से वे ठीक हो सकते हैं? जी हाँ, पिम्पल पर सूरज मुखी के तेल का उपयोग करने से आप मुखासों से निजात पा सकते हैं इसमें मौजूद लिनोलेनिक एसिड मुखासों को कम करता है और इसके एंटी इंफ्लेमेटरी गुण सूजन से राहत दिलाते हैं इनके साथ सूरज मुखी तेल में घाव भरने वाले गुण भी होते हैं जो आपको पिम्पल के घावों से भी आराम दिला सकते हैं एक्जिमा के इलाज के लिए सूरज मुखी के तेल का उपयोग किया जा सकता है इसमें पाए जाने वाले लिनोलिक एसिड में एंटी इंफलेमेटरी गुण होते हैं जो आपको एक्जिमा की समस्या से राहत दिला सकते हैं शोद के अनुसार संक्रमित क्षेत्र पर सूरज मुखी तेल लगाने से एक्जिमा से आराम मिल सकता है सूरज मुखी तेल के स्वास्थ लाप के अलावा इसका उपयोग आप अपने बालों को स्वस्थ रखने के लिए भी कर सकते है यह विटमिन आई से सम्रिद्ध होता है जो एंटी ओन एक्सिडेंट होने के कारण आपके बालों को फ्री रेडिकल्स से बचा सकता है ऐसे में सूरज मुखी के ठेल का उपयोग इस कमी को पूरा करके बालों को जहड़ने से रोक सकता है और उन्हें स्वस्थ बनाए रखने में मदद कर सकता है अगर आपको त्वचा पर किसी भी वजह से इंफ्लेमेशन या सूजन आ रही हो तो उससे आराम पाने के लिए आप सूरज मुखी के ठेल का उपयोग कर सकते हैं अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो कृपया इस वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें ताकि अधिक लोग इसके बारे में जान सकें